स्वागत हैं पुतिन को रसिया में लगानी पड़ी State Emergency Why did Putin have to impose State Emergency in Russia दोस्तों क्या हुआ जिस वज़े से रसिया में még state emergency लगानी पड़ी सारी चीजों की आपकी जानकरी यहां पर इस वीडियो में मिलेगी और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब जुरू कर दीगा यह नियुवर्क टाइम की कटिंग है प्रेजिडेंट वाल दीमाग पूतीन और फ्रसी आप टुकलेद श्टेट अफ इमर्जेंसी इन रूर्ट थो अगर प्रनाउंसियेशन में दर वदर गलती हुए तो स्री तो रूस के साइबेरिया में एक पावर प्लांट से करीब 20,000 टन डीजल का रसा हुआ जो की एक नदी में अंबर नाया नदी है उसमें जाकर गिरा जिससे पानी का रंग जो है पूरी तरह से बदल गया अब देख रहे होंगे वीडियो में वाल दीमाग पुतीन ने इस वज़े से राज्जी में इमर्जेंसी की खुसड़ा की है ठ उर्जा सैंत्र भंडारन केंसे करीब 20,000 टन ज्यादा भी हो सकता है दीजल बहने के बाद दुनिया में जब लोग करोना वाइरिस रसिया भी काफी ज्यादा प्रभावित थे टाफ फोर में जगा बनाई है टाफ फाइब में आप कहे सकते हैं इंडिया ने भी जगा यह जो घटना हुई है यह नौलिक्स सेहर से बाहरी इलाके में इस्तित है कुर्जा सेंत्र उसमें हुई है जो की मौस्को से करीब 3000 किलोमेटर तूर है इंधन को अंबर नाया नदी में मिलने से रोकने है तो अवरोधक लगाए गये हैं नदी से एक झील निकलती है जो इन ने आधिकारियों को इस बहाँ से होने वाली च्छती को कम से कम पैमाने पर रोकने के आदेश दिये दिये थे और जो वहां के जो करमचारी थे जो हैट थे उनको चेल में डाला गया है क्योंकि लापरवाही काफी ज्यादा हुई है आपको बता दें कि रोसिया में जित सेदा भृष्टचार इंदेसों में सामिल है वर्ल लाइफ फंड रूस के संचालक जो है एलेक्सी के मुताबिक मचलिय अम अन्यस संसाधनों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है इससे करीब 13 मिलियन डॉलर का कम से कम नुकसान होगा टेल सयंत्र नेरोलिक्स निकिल के एक प्रभाग द्वारा संचालित किया जाता है जिसके छेत्र में कारखानों ने नेरोलिक्स को प्रतिवी पर सबसे भारी प्रदूसरित इस्थानों में से एक बना दिया है दुर्खटना का अभी तक कोई कारण नहीं बताया गया है लेकिन दुर्खटना तो हुई है रूस के राष्टपत ने आर्किटिक के छेत्र में बड़े पैमाने पर एधन तेल पैनले में लापरवाही के लिए उस कंपनी के जो मालिक हैं जो हैड है मैंने बताया था उनको जिम्मेदार ठहराया है उन पर अच्छी कारवाई की जा रही है 1994 में हुई थी काफी जवधा तेल रिषा हुआ और एक अपार्टकालिंग भोषणा की गई थी दो जार सोला में अग दुरू कटना हुई थी एक ऐसा ही प्लांड से करिब ऑ पास все नदी में काफी जब तेल का रिषा हुआ था तो नदी का कुशेरिया लाल हो गया था विश्यसग्यों का मानना है कि साइबेरिया छेत्र में अब जल और मुर्दा संकट की आसंका जटाई जवास सकती है जो तेल है नदी में अगर नहीं होती तो फिर क्या होता कि तेल बहरा होता कोई उपद्रवी जो लोग थे वो अगर माची सवाची लगा तो काफी ज्यादा काफी जड़ा जतना प्रदूसित एरिया है उससे कई गुणा ज्यादा प्रदूसर होता और उनके मुताबिक जो था कि करीब 350 वर्ग मिल से ज्यादा एरिया प्रभावित हुआ है यहां अंबरनाया नदीम में 20,000 से ज्यादा प्रेट्रोलियम उत्पाद मिल जाने से इसक बताया जा रहा है कि इसमें करीब 10 साल तक समय लग सकता है इसको पूरी तरह से साफ करने में प्लांट में रिशाओ उसके फ्यूल टैंक के एक फिलर के नीचे धसने से हुआ है काफी ज़दा बर्फ रहती है बर्फ पिघनने की वज़े से काफी प्रदूसित होता है अरिय यह जो कंपनी है यह निकल और पैलेडियम धात के उत्पादन करने के मामले में दुनिया की सीर्स कंपनियों में सामिल है फिलाल इस रिशाओ से काफी पर्यावरण इससे ज़्यादा प्रभावित होगा और जली जीवन को काफी ज़्यादा नुकसान होने वाला है फिलाल यह सहर दुनिया के प्रभावित सबस्यदा प्रदूसित सहरों में गिना जाता है अब इसका इस्थान और ज्यादा होगा क्योंकि अब और प्रदूसित होने वाला है दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरू कमेंट के माध्यम से बताएगा आपसे कोश्चन है जो रिसा हुआ है रसिया में यह किस नदी में हुआ है मैंने बताया है इस वीडियो में लेकिन आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना है ठीक है वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और अपनी राय ज़रूर रखिएगा चैन